वशिष्ठ महर्षि और प्रभु रामचंद्र जी का ज्ञानमयी संवाद सुनते हैं the Art Of Living के फैकल्टी Swami Vaishampayan जी की वाणी से। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जरूर सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी जरूर दबाएं।
जय गुरुदेव। योग वशिष्ठ के अगले एपिसोड में आप सबका स्वागत है। पिछले एपिसोड में अगर आपको याद होगा तो महर्षि वशिष्ठ जी को प्रभु रामचंद्र जी ने बड़े दिलचस्प सवाल पूछे थे। एक सवाल पूछा था कि महर्षि, क्यों नहीं हम आकाश मार्ग से जाते हुए मुक्त संतों को देख पाते हैं? और दूसरा सवाल पूछा था कि यह कैसे संभव है कि गुफा में पड़े हुए वीतहव्य ऋषि के शरीर को कीड़े मकोड़ों ने न खाया हो। उसी के बाद उसी चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। वशिष्ठ जी ने कहा, जब अनुसंधान के द्वारा वीतहव्य का मन अनासक्त हो गया और पूरी तरह से मुक्त हो गया तो उनमें बंधुभाव जैसे उत्तम गुण उत्पन्न हुए। इस पर प्रभु रामचंद्र जी ने पूछा, जब मन परब्रह्म में विलीन हो जाता है तब बंधुभाव जैसे गुण किसमें उत्पन्न होते हैं? वशिष्ठ जी ने उत्तर दिया, हे राम, मन की मृत्यु दो प्रकार से होती है। पहली वह जिसमें उसका रूप शेष रहता है और दूसरे जिसमें उसका रूप भी समाप्त हो जाता है। बड़ा इंटरेस्टिंग है। यहाँ पे महर्षि वशिष्ठ जी क्या कह रहे हैं कि मन जो है वो दो प्रकार से मरती है। एक जिसमें रूप शेष रहता है, उसका उसका अस्तित्व कुछ हद तक शेष रहता है, और दूसरा उसमें वह मन का अस्तित्व ही समाप्त हो जाता है। पहली स्थिति वह थी जब ऋषि वीतहव्य अभी जीवित थे और दूसरी वह जब वे शरीर से रहित थे। मन का अस्तित्व दुखप्रद होता है और उसका न होना आनंदप्रद। मुझे लगता है यह अध्यात्म का सबसे सुंदर रहस्य, सीक्रेट। क्या? मन ही दुख का कारण है। अगर मन ने अपना अस्तित्व बना लिया, जमा लिया, तो दुख होना निश्चित है। और उसके बिल्कुल विपरीत जब मन अपना अस्तित्व खो देता है तो वह आनंदप्रद है।
जो मन अत्याधिक संसक्त या मानसिक दृष्टि से आबद्ध होता है और संसक्तियों में उलझा रहता है, वह बार-बार जन्म करता है। जो इन आसक्तियों में जो मन उलझा हुआ है उससे मुक्त नहीं हो पाया, तो फिर वो क्या करता है? बार-बार उसको जीवन लेना पड़ता है। एक बार जीवन खत्म होने से उसका अस्तित्व खत्म नहीं हुआ, क्योंकि आसक्तियों में उलझा था ना, संसक्तियों में उलझा था, तो फिर उसे बार-बार लगातार जीवन लेते रहना पड़ता है। ऐसा मन दुख लाता है और अनादि गुणों के गुणों को मेरे अपने मानता है, वह जीव होता है। ऐसा ही मन जो संसक्तियों में उलझा हुआ है वही दुख का कारण है, वही दुख लाता है। और जो अनादि गुणों को मेरे अपने मानता है वह जीव होता है। यह विचार उस मन में आता है जिसे आत्मज्ञान नहीं होता और इसीलिए दुखी होता है। आत्मज्ञान मिलना ही दुख से बाहर आने का लक्षण है। तो जिस मन में आत्मज्ञान नहीं हुआ है, उसकी अनुभूति नहीं हुई, स्वभावता स्वाभाविक है वह दुखी होना। जब तक मन रहता है तब तक दुख का अंत नहीं होता। मन है तो दुख निरंतर आता ही रहेगा। मन ही दुख का सृजन करने वाला है, उसको बुलाने वाला है। तो जब तक मन का अंत नहीं होता, दुख का भी अंत नहीं होगा। जब मन नहीं रहता तब दृश्य संसार भी नहीं रहता। ये जो सारी दुनिया हम देख रहे हैं, पता है इसका कारण मन है। अगर मन नहीं होगा तो संसार का अस्तित्व नहीं होता। ये उदाहरण मैंने इसके पहले भी दिया है। कभी-कभी आप देखो, जब मन किसी इंद्रियों के साथ जुड़ा हुआ नहीं है ना, तो इंद्रियां इस संसार को अनुभव नहीं कर पाती। आपने देखा है कभी? जैसे आप लगातार एक जगह पर दृष्टि लगाकर टिकाकर बैठे हो, लेकिन अगर मन उस दृष्टि के साथ संलग्न नहीं है तो मजेदार बात बताऊं, आपको सामने का दिखता नहीं है। तो मन ही कारण है यह संसार को बनाने का या अनुभव करने का। मन नहीं, संसार भी नहीं।
तब दृश्य संसार भी नहीं रहता, मन ही दुखों का बीज है। अब मैं तुम्हें बताऊंगा मन कैसे अपना अस्तित्व खोता है। अब महर्षि वशिष्ठ जी प्रभु रामचंद्र जी को वह रहस्य बता रहे हैं कि मन कैसे अपने अस्तित्व को खोता है। जब सुख या दुख व्यक्ति को पूर्ण समस्थिति से न गिरा सके, तब समझो मन मर गया। सुख आए या दुख आए, मन की जो समस्थिति है, इक्वानिमिटी कहते हैं ना, एक एक जैसे सब कुछ को समझना। जब सुख और दुख किसी भी व्यक्ति के उस समस्थिति को शेक ना कर सके, हिला ना सके, तोड़ ना सके, तो समझ लेना मन मर चुका है। जिसमें मैं यह हूं या यह मैं नहीं हूं की धारणाएं नहीं उठती, अर्थात जिसका चेतना इस प्रकार की धारणाओं से परिमित नहीं होता, उसका मन मृत होता है। धारणाएं ही मन है। मैं हूं या मैं यह नहीं हूं, यह धारणाएं जिसके भीतर अब घर नहीं करती, जिस जैसे ऐसे धारणाओं का अस्तित्व जिसके भीतर नहीं रहता, वहां पे मन मर चुका है, क्योंकि धारणा ही दूसरा नाम है मन का। जिसमें विपत्ति, दैन्य, आशावादिता, गर्व, शिथिलता, उत्तेजना आदि धारणाएं उत्पन्न नहीं होती, उसका मन मृत होता है। विपत्ति यानी परेशानी, दैन्य यानी कमी की भावना, दीन दैन्य कहते हैं ना, आशावादिता वो होप, किसी के मन में होप रहती है, गर्व प्राउड फील करना, शिथिलता आलस्य या कुछ नहीं करना, उत्तेजना वो एक एक्साइटमेंट रहता है ना, ये सारी धारणाएं जिसमें मौजूद नहीं है ना, समझ लो वहां पे मन मृत हो चुका है। जीवित अवस्था में ही वह व्यक्ति मुक्त हो जाता है। ये सारी धारणाएं जिसमें नहीं है, जिसका मन मृत हो गया है, ऐसे समझ लो कि जीवित अवस्था में ही वह व्यक्ति मुक्त हो चुका है। मूर्खता ही मन की मूल प्रकृति है, अर्थात जब उससे छुटकारा हो जाता है तब उत्तम गुण उत्पन्न होते हैं।
कुछ विद्वान शुद्ध मन उस मन को कहते हैं जो उन संतों में व्याप्त होता है जो मुक्ति प्राप्त होते हैं। जिन संतों को मुक्ति प्राप्त हो चुकी है, कुछ विद्वान जन उनकी जो मन की स्थिति है ना, उसको मुक्त मन की स्थिति कहते हैं। मुक्त संत का ऐसा मन बंधुभाव आदि उत्तम गुणों से परिपूर्ण होता है। तो जो मुक्त संत है उनकी जो मनोस्थिति है ना, उसमें आप देखोगे तो बंधुभाव ही भरा होता है। सबके लिए अप-, बंधुभाव का मतलब क्या? सबके लिए अपनापन है ना, सबको बांटने की, देने की चाहत, इच्छा। तो इन सारे गुणों से इन संतों का मन वो पूर्ण तरह से भरा होता है। मुक्त संतों में ऐसे उत्तम गुणों की सत्ता को सत्व शुचिता आदि भी कहते हैं। यही जो मुक्त संतों की मन की स्थिति है ना, उसी को सात्विक सत्व कहते हैं ना। शुचिता, शुचिता का मतलब क्या? शुद्धता। शौच कहते हैं ना, शौच का मतलब क्या? एकदम शुद्ध ना, जहां पे गंदगी नहीं है। वैसे ही उसको शुचिता या आ, उस सत्व भी, उस सत्ता को सत्व भी कहते हैं। अतः रूप रहते हुए इसे भी मन की मृत्यु कहते हैं। तो ये जो अभी संत की मन की स्थिति बताई ना, वहां पे मन का रूप अभी भी शेष है। दो बातें बता रहे थे, मन दो तरीके से मरता है, एक में रूप रहता है, एक में रूप भी चला जाता है। तो यहाँ पे जो विश्लेषण किया है संतों के मन का, वह रूप रहते हुए मन की मृत, मृत अवस्था कैसे उसका है। शरीर विहीन संत का अरूप मन भी मृत होता है। शरीर विहीन संत का, जिसने शरीर छोड़ दिया है, ऐसे संत का अरूप मन भी मृत होता है। ऐसे मन का सूचक कोई चिन्ह शेष नहीं रहता। ऐसे जिसने शरीर भी छोड़ दिया है तो उसका मन भी मृत है, ऐसे भी जो संत है फिर वहां पे कोई चिन्ह, कोई साइन आपको दिखाई नहीं देता। इसका वर्णन सकारात्मक रूप में संभव है। ऐसे मन में न गुण ही होते हैं न उनका अभाव। जहां पे कोई साइन नहीं है वहां पे न गुण है न उनका अभाव भी है। ऐसे नहीं समझना गुण नहीं है तो इसका मतलब लगता है कि फिर अभाव है क्या वहां पे, नहीं, ना गुण है ना उनका अभाव है।
न सद्गुण होते हैं न उनका अभाव होता है, न कुछ अच्छे गुण होते हैं न उनका अभाव होता है, न प्रकाश होता है न अंधकार होता है। वहां पे उस मन में न प्रकाश होता है, इसका मतलब अंधकार भी नहीं है। <laughs> नॉर्मली प्रकाश नहीं है का मतलब हम कहते हैं अंधकार है, तो यहाँ पे न प्रकाश है न अंधकार है, न धारणाएं होती है न संसक्तियां होती है, न कोई धारणा मन में होती है न कोई आसक्ति होती है, न अस्तित्व होता है न अनअस्तित्व होता है, न कोई अस्तित्व है न अनअस्तित्व। उसके विपरीत ये नहीं, देखो काफी बार ये कितना इंटरेस्टिंग है ना, कोई एक चीज नहीं, जैसे प्रकाश नहीं है ये कहते हैं तो फिर कहते हैं फिर अंधकार होगा, लेकिन ये मन की, मृत मन की स्थिति कैसे पता है? जहां पे प्रकाश भी नहीं है और अंधकार भी नहीं है, अस्तित्व भी नहीं है अनअस्तित्व भी नहीं है, तो दोनों विरोधी, एक नहीं है तो दूसरा होगा, ऐसे कोई भी स्वाभाविक कह सकता है, लेकिन यहां पे दोनों नहीं है। यह स्थिति परम शांति और समस्थिति की होती है। जो मन से ऊपर उठते हैं उनकी बुद्धि परम शांति की अवस्था तक पहुंच जाते हैं। परम शांति की स्थिति, ऐसी स्थिति देखो समाधि में भी ऐसी स्थिति की बात की है, है ना। परम शांति, वहां पे सुकून है, वहां पे कुछ हलचल नहीं, एकदम स्थिरता। जो मन से ऊपर उठते हैं उनकी बुद्धि, जो मन से, जब तक मन है तो उनकी बुद्धि परम शांति में स्थित नहीं रह सकती। जब जो मन से ऊपर उठ गए फिर उनकी बुद्धि जो होती है वह इस परम शांति की अवस्था तक पहुंच जाती है। बहुत ही सुंदर आज का यह एपिसोड। महर्षि वशिष्ठ जी ने बहुत कुछ इंटरेस्टिंग सीक्रेट्स इस एपिसोड में खोले हैं। आज के एपिसोड में तो यहीं पर रुकते हैं, कल दोबारा मुलाकात होगी अगले एपिसोड में। जय गुरुदेव।
अगर आपके इस वीडियो को लेकर कुछ सवाल हैं तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें, जिसके ऊपर हम आने वाले वीडियोस में चर्चा करेंगे।